Hello everyone and welcome to my channel Genius Expert. और आज हम सॉल्व करने वाले question stages of a matter class 11 से ये क्वेश्चन है। क्वेश्चन आपको क्या दे रखा है, बहुत ही ईजी है, चलिए देखते हैं, क्वेश्चन रीड करते हैं। क्वेश्चन है हमारा बेसिकली यहाँ पर आपको क्या दे रखा है, तो यहाँ पे आपको दे रखा है कि टेन डी रखा है, यानी कि डेसीमीटर क्यूब, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे आपको hydrogen दे रखा है, one bar pressure are contained in a cylinder. देखिए आपको क्या है क्वेश्चन, क्वेश्चन अगर आप रीड कीजिएगा आपको समझ में आएगा। यहाँ पे बोल रहा है कि ten decimetre cube of hydrogen under one bar pressure are contained in a hydrogen. इस hydrogen को जैसे कि क्या किया गया है कि एक कंटेनर लिया गया है, ठीक है, वो सिलेंडर शेप में है, ठीक है, और इस सिलेंडर में hydrogen को डाल दिया गया है, ठीक है, पूरी गैस को भर दिया गया है। ये है आपका H2, ठीक है, H2 से पूरा फिल कर दिया गया है। और ये जो फिल किया गया है, ये जो है आपका ऊपर Piston लगा हुआ है, ठीक है, Piston लगा हुआ है, और ये Piston जो है आपका मूवेबल है, यानी कि ये जो है मूव कर सकता है। अगर यहाँ से प्रेशर निकला तो क्या होगा, ये ऊपर चला जाएगा, शिफ्ट होके ये ऊपर यहाँ पे कुछ आ जाएगा, या फिर हो सकता है ये और ऊपर आ जाए अगर ज़्यादा प्रेशर हो तो, ठीक है, ऐसा कुछ है हमारा कंडीशन। तो यहाँ से देखिए आपको करना क्या है, सिंपल हमें निकालना क्या है, प्रेशर। प्रेशर ही तो फाइंड करना हमें। Piston आपको यहाँ पे दे रखा है कि the piston is moved in until the same mass of gas occupies two decimeter cube at the same temperature. जब टेम्परेचर सेम हो, याद कीजिए, जब टेम्परेचर सेम हो ना, कौन सा लॉ लगेगा हमारा, याद करेंगे, whenever temperature same at a constant temperature लगता है हमारा बॉयल्स लॉ। बॉयल्स लॉ को थोड़ा याद करेंगे, क्या है हमारा बॉयल्स लॉ, क्या कहता है। बॉयल्स लॉ कहता है कि जब कांस्टेंट टेम्परेचर हो उस वक्त क्या होता है हमारा, P1 V1 equals to P2 V2, ऐसा कुछ होता है हमारा। यस, अब बेसिकली यहाँ पे मैथमेटिकली सॉल्व होके यही आया था आपका कि जो होगा यहाँ पर V is equal to K by P, और यहीं से हमारा निकला कि PB is equal to K होता है हमारा, यही तो निकला हमारा फॉर्मूला, ठीक है। अब ये डिराइव करके ये सब कुछ आया, इससे हमें मतलब नहीं है, ठीक है।
हमें तो मतलब है कि ये जब दो दे रखा होगा तो हम इस तरह करेंगे, ठीक है। दो से ज्यादा होगा तो क्या करेंगे उसके लिए देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन में जो है आपको यहाँ पर दो दे रखा है या एक दे रखा है, देखेंगे। ऐसे तो आप ये वाला फॉर्मूला याद रखिए, P V is equal to K, ये भी हमारा फॉर्मूला बहुत ही काम आता है। अब यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला यूज आएगा वो आपको देखना पड़ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सिंपल दे रखा है, पहले तो गिवन लिख लेते हैं, सबसे पहले गिवन लिख लेते हैं, ये आप तो लिख लिए बॉयल्स लॉ, ठीक है। अब यहाँ पे हमारा जो गिवन में क्या आ जाएगा, यहाँ पे आपका फॉर द डाटा गिवन, यहाँ पे डाटा क्या दे रखा है, पी वन आपको दे रखा है यहाँ पर अंडर वन बार प्रेशर। लिखिए, देखिए यहाँ पे देखिए आप ध्यान से, वन बार प्रेशर दे रखा है, one bar pressure, one bar है आपका प्रेशर, चलिए लिख लिया। और फिर उसके बाद जो है आपका दूसरा जो प्रेशर है वो हमें फाइंड करना है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन मार्क, ठीक है, हमें फाइंड करना है। इसके बाद आपको क्या दे रखा है, we one, कितना दे रखा है आपको we one, we one है हमारा क्यूब में होता है, हमेशा याद रखिए वॉल्यूम क्यूब में होता है। ये सब कुछ माइनर चीजें हैं जो आपको ध्यान रखना होगा। कोई बड़ा सा भी अगर आपको दे दिया ना क्वेश्चन, उसमें अगर आपको क्यूब दिख गया ना कहीं पे भी, तो समझ जाइए कि वो आपका वॉल्यूम है, ठीक है। वहां से आप क्या कर सकते हो, अगर सभी को अगर आप कर दोगे अलग अलग तो आपको जो है फाइनली का आंसर मिल ही जाएगा। उसे फॉर्मूला आप पता कर लोगे, आप फॉर्मूला पता हो जाएगा तो आपका आंसर तो आना ही है। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे आपको टेन डे-, डेसीमीटर क्यूब दे रखा है, लिख लेंगे टेन डेसीमीटर क्यूब, थोड़ा सा अच्छे से लिखें। चलिए यहाँ पे वॉल्यूम कितना दे रखा है आपका, मूवेबल पिस्टन है और यहाँ पे इसका मास बोल रहा है सेम लेना है, सेम है, ठीक है। Until the same mass of a gas occupies two decimetre cube at the same temperature, ठीक है। तो हमें we to दे रखा है यहाँ पर टू डेसीमीटर क्यूब, चलिए लिख लिए। अब लिख लेने के बाद क्या करना है आपको, सिंपल अपना बॉयल्स लॉ लगाएंगे, P one V one equals to P two V two, यही हमारा फॉर्मूला है ना, अभी आपको बताया। तो करना है क्या, वन बार। अच्छा एक बात ध्यान दीजिए यहाँ पर, अगर आपका यूनिट सेम होना चाहिए यहाँ पर, अगर यहाँ डेसीमीटर है डेसीमीटर होना चाहिए, बार है तो बार में ही यहाँ पे आंसर आएगा, ठीक है। तो अब हाँ यहाँ पे आपका डेसीमीटर है डेसीमीटर है, तो कोई चेंज करने का जरूरत नहीं है, तो हम लोग आगे प्रोसीड कर सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं, वन इंटू यहाँ से आ गया टेन, ठीक है, तो, तो यहाँ से one into ten equals to में क्या आएगा, तो यहाँ पे आप देखिए one into ten equals to आपका यहाँ पे देखिए P two as it is हमें पता नहीं है, पी टू लिख देंगे, ठीक है। तो पी टू हो गया हमारा इंटू यहाँ पे आ गया टू, ठीक है। कैलकुलेशन करेंगे, यहाँ से आपका कैंसिल हो जाएगा ये टेन फाइव टाइम्स में, यानी कि आपका यहाँ से पी टू इक्वल्स टू आ गया फाइव। अच्छा प्रेशर किस में आएगा, बार में आएगा, क्योंकि बार आपका चल रहा है ऊपर, ठीक है। तो ये आपका हो गया आंसर, ठीक है। इसको थोड़ा सा क्लियर कर देते हैं आपको।
चलिए तो हमारा फाइव बार हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है? वेरी सिंपल चलिए, अब मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ, ठीक है? कुछ और क्वेश्चंस के साथ, कुछ और कॉन्सेप्ट के साथ, और कुछ नए जो है वीडियोस जो कि फॉर्मल चार्ज ऑक्सीडेशन नंबर इस सब पे आने वाले हैं हमारे केमिस्ट्री में तो वो सब भी देखेंगे। सो तब तक के लिए take care thank you so much.